Hello Friends, Welcome to Techno Mahesh आज की इस वीडियो में मैं आपको पताऊँगा कि कैसे आप Taley ERP9 के इंदर एक कंपनी का बेक अप ले सकते हैं और उसे restore कैसे कर सकते हैं ठीक है किसी भी कंपनी का Taley ERP9 के इंदर बेक अप लेना बहुत जरूर जोता है जदि आपका data craft भी हो जाता है तो आप उसे restore करके वापस use कर सकते हैं और इसमें continue होकर work कर सकते हैं तो हम tally on करते हैं यह हमने tally on कर ली है tally on करने के बाद हम एक company create करते हैं जैसे कि मैंने company create की backup के नाम से यह मैंने backup के नाम से company बना ली है इसके दर आपकी जो भी information आप बढ़ते मैं only demo के तोर पर ले रहा हूं से और हम इसके इंदर security control का भी use कर लेंगे देखिए यहां पर राई use security control हम इसे y दबाकी yes करके और इसमें अपना username डाल देंगे और साथ इसके दर पना password लगा लेंगे जैसे मैंने 12345678 password लगा लिया है अब हम password रिपिट कर देंगे 12345678 हमने password रिपिट कर लिया और इसे enter तबाकी company create कर लेंगे यह हमने company create कर ली है ठीक है अब हमसे सबसे पहले username मांगेगा तो हम अपना username डाल देते हैं दिलिप सिंग हमारा username था यह हमारा username था यह हमारा username था और हमारा password था 12345678 यह हमने password डालके से enter दबाकी accept कर लिया है अब हम gateway of daily पर आ गया है सबसे पहले हम आपको backup लेने बताऊंगा तो backup आप कैसे ले सकते हैं आपको दीखिए यहां पर option आ रहा है एफ्टर यानि company information तो आपको alt plus f3 दबाना है जैसे आप alt plus f3 दबाएंगे तो आप company information पर आने के बाद आपको यहां पर option मिल रहा है backup का कि आप बैकप पे जाएं जैसे हम बैकप पे जाते हैं हमें एंटर दबाना है जैसे हम एंटर दबाएंगे तो सबसे पहले बोलेगा सोर्स कि आपको किस डेस्टिनेशन के अंदर यह एंगे अपनी जैसे माका बताता हूँ माल लीजिये मुझे इडिस्क के अंदर मुझे एक नया में फोलडर कर लीता होँ जैसे मैंने यहाव पे टेयली ए आर्पेное कर नामका एक फोलडर क्रेट कर लिया है GST से, कर लिया मैंने create, अब मैं इस folder के अंदर अपना data save करना चाहता हूँ, यहापना backup लेना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इस पर एक पर click करूँगा, और यह जो इसकी location हमें से copy कर लोगा, यह मैंने से copy कर लिया है, अब हम क्या करेंगे, टेली में जाएंगे, टेल Ctrl, Alt, C दबाने से, हम copy कर सकते हैं, टेली के अंदर, और Ctrl, Alt, V दबाने से, हम उसे paste कर सकते हैं, अब हमें क्या करना है, एंटर दबाना है, जैसे हम एंटर दबाएंगे, तो हम से बोलेगा, name of company, कि आपको कौन सी company का data लेना है, यानि की backup लेना है, तो हम backup company का ही data लेना चाहत ही backup लेना है, तो आपको end of list पर जाकर, और इसे enter दबा के accept कर लेना है, देखिए हम से बोलेगा accept, तब इसे y दबा के accept कर लीजिए, यह हमने कर लिया, अब हमारी company का data backup हो चुका है, अब मान लिगजिए, यह data किसी तरह से corrupt हो जाता है, कि आप जो daily में work कर रहे है, data किसी त दबाएंगे, alt plus d, daily arp9 के दर किसी company को या फिर किसी भी voucher को delete करने की short command होती है, हम इसे enter दबा के accept कर लेंगे, यह हमारी company delete हो चुकी है, हो गई, अब देखिए, यहाँ पर हमारी कोई भी company show नहीं कर रही है, ठीक, अब हम इस company का backup कैसे लेंगे, backup लेने के लिए हमें क्या क अब हमें क्या करना है, इसको यानि कि यह जो हमारा backup है, हमें इसको restore करना है, तो हम कैसे करेंगे, टेली में जाएंगे, और यहाँ पर option आ रहा है, नीचे देखिए, restore का, company information के अदर restore का option आ रहा है, हम इस पर click करेंगे, click करने के बाद हमें back दबाना है, एक बार back, space button आता ह तो यहाँ पर सबसे पहला option आता है, destination, यानि कि आपकी company अप कहाँ पर जाना चाहती है, यानि कि आप अपनी company जो restore करेंगे, उसका data कहाँ पर जाएगा, तो normal सी बात है, हम अपनी company का data जो restore करेंगे, वो C disk में लेंगे, जहाँ पर हमारे टेली वर्क कर रहा है, ठीक है, copy कर लेंगे, copy, copy करने गाद हम टेली पर जाएंगे, और यहाँ पर control plus ultra plus V दबा देंगे, control plus ultra plus V दबाएंगे, तो यह पूरा copy हो जाएगा, देखिए, मैं आपको एक पर वापस बताता हूँ, control plus ultra plus V, देखिए, control plus ultra plus V दबाती ही, हमारी जो location थी, वो यहाँ पर से अटुच किए, अब आपको enter दबाना है, enter दबाती ही, जो आपकी company वहाँ पर है, जो आपने backup लिया तो वो यहाँ पर show कर जाएगा, देखिए, आपकी backup company के नाम से एक यहाँ पर backup है, आप इसे enter दबा किसे accept कर लेंगे, यह हमारी company backup में हो, चीकानी कि हमारी जो backup था, वो restore हो चुका है, यह हमने, आज आपको एक company का backup लेना, और साथ-साथ उसे restore कैसे करते ही, यह बताया है, यह आप जरूर करे, टेली ARP9 के अंदर कई बार data corrupt हो जाता है, इसलिए आप जब भी कोई work करे टेल ARP9 के अंदर, एक company का backup लेना, और साथ-साथ उसे restore करना सिखाया है, इससे पहले कुछ video के अंदर मैंने, एक company का logo लगाना, यानि कि कैसे आप एक company का logo enable करके, यानि की feature को on करके, और अपनी company का logo लगा सकते हैं, वो बताया है, इसके अलावा मैंने एक छोटा assignment, जो आपको basic knowledge देगा daily ARP9 की, और साथ-साथ आपको कुछ features समझने में भी मदद करेगा, उसके अपर भी मैंने आपको कुछ videos अपने इस channel पर upload की है, आप चाहे तो मेरे channel techno महिश पर जाकर उन videos को देख सकते हैं, ठीक है, अगर आपको मेरी video अच्छे लागे, तो please like करो, share करो, और subscribe करो, और हाँ साथ-साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, कि जदि आपको daily ARP9 के दर कोई भी problem आ रही हो, किसी भी तरह की, तो please आप मुझसे contact करें, आप comment box में जाकर अपनी problem को लिखे, मैं आपको उसका जवाब देने की कोशिश जरूर करूँगा, thank you so much.